नमस्कार मैं रविश कुमार जो राम को लाए हैं इस गाने के बहाने उनको सत्ता में लाने का जो भी गाना गा रहे थे और गा रहे हैं उन सभी से मेरी गुजारिश है कि आज उनको ले आएं जो इलेक्टोरल बॉंड को लाए थे उन से गा कर पूछा जाए क्यों छुप छुप कर फिरते हो क्यों बच बच कर रहते हो ये तो बताओ तुम किस लिए लाए थे किस किस से कितना तुम छुप छुप कर खाए थे किस किस को डराए थे किस किस को सताए थे आओ खुल कर तुम तुम बॉंड को लाए थे धंदा च देश को बताओ ना किस किस ने लूटा है पूछ रहे हैं सब तुम से तुम किन लुकाए हो इतना ही खाए हो या औरो छुपाए हो बॉंड की होली में तुम कितना नहाए हो किस किस से खाए हो किस किस को खिलाए हो जूट नहीं बोलो तुम राम को लाए थे सच सच कह दो तुम तुम बॉन्ड को लाए थे धंदा तुम भी खुब इस देश में चलाते हो बॉन्ड को लाए हो तो अब काहे लुकाए हो जनाब मैं मस्खरी नहीं कर रहा यह मामला बहुत संगीन है वैसे आठ सुप्रीम कोर्ट से स्टेट बैंक को फिर से निराशा हाथ लगी है यह इतना बड़ा घपला पकड़ाया है कि मुम्किन नहीं कि एक ही वीडियो में सारी बातों को समेट दें हम इस विशेपर कई वीडियो के साथ हाजिर होने जा रहे हैं आप बस अपने भीतर देखने और इस फ्रॉड को समझने का धीरज पैदा कर लिजे और हमारा लिखा गाना ध्यान से सुनिये हो सके तो गागा कर गाउं गाउं पहुँचा दीजिए भले ही हिंदी के अख़बार और पत्रकार इस ख़बर की हत्या कर दें मगर ये बाकई दुनिया की सबसे बड़ी स्टोरी है सबसे बड़ा लोकतांत्रिक चुनावी घपला है आप सभी का फर्ज बनता है कि इस घोटाले को गाउं गाउं तक और जंजन तक पहुँचाएं इस वीडियो को अपने हाउसिंग सोसाइटी के ग्रूप में जरूर शेयर करें क्या देश के लिए आप एक वाटसअप ग्रूप से डिलीट होने का रिस्क भी नहीं ले सकते चुनाव आयोग ने जो डेटा दिया उसमें एक बैबानी 14 मार्च की रात ही पकड़ ली गई यही कि स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने बान्ड का यूनीक नमबर नहीं दिया जिसे मिला कर साबित किया जा सकता था कि इतने करोड का बान्ड किस पार्टी ने भुनाया है और उस बान्ड को किस कमपनी ने खरीदा था आज सुप्रिम कोट ने यह काटा भी दूर कर दिया और कह दिया कि स्टेट बैंक ओफ इंडिया को यूनीक नमबर देना होगा तो अब इसी के साथ किस का पैसा किसे मिला सब साबित हो जाएगा और आपको बहुत कुछ जानने का मौका मिलेगा ये बहुत बड़ा फैसला है और बार-बार नाक कटवाने पर तुले स्टेट बैंक को बहुत बड़ा जहटका लगा है ये कैसा बैंक है? मतलब कसमी खा कर बैठा है कि लोग चाहे कुछ भी कहें बस मालिक नाराज ना हो हद हो गई याचिका चुनावायोग की थी डांट पड़ गई स्टेट बैंक को जब अच्छे दिन आते हैं तो यही सब होता है बार-बार जुगाड निकाला जा रहा है कि किसी तरह कुछ भी छिपा लें सब ना बताएं स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने मार्च 2018 से मार्च 2019 के बीच का डेटा नहीं दिया है क्योंकि इस बारे में कोट का आदेश नहीं था ये कहा है ये करिब धाई हजार करोड का मामला है जो आकड़े दिये गए हैं वो केवल 1 अपरेल 2019 से 15 फरवरी 2024 के बीच के हैं 12,516 करोड रुपए के बांड इस दोरान खरीदे गए इस में से 6,000 करोड से भी अधिक किराशी कुल 20 दान दाताओं ने खरीदी है यूनिक नमबर आते ही राजनितिक संबंध तेजी से स्थापित किये जाने लगेंगे वैसे भी छपी छापों और संबंधों की खबरें काफी कुछ बता रही हैं कौन किसके करीब है किसी का पता चल रहा है कि पहले छापे पड़े फिर उसने बांड खरीदे किसी ने बांड खरीदा तो उसे सरकार ने बाद में ठेका दिया भारत में 16 लाग से अधिक रडिस्टर्ड कमपनिया हैं और इलेक्टोरल बांड खरीदने वाली मात्र 1300 ये नमबर भी बताता है कि मुठी भर लोगों का सत्ता के केंद्र से कितना गहरा असर हो गया है अब आप इसे देखिए इसमें कई बुलबुले बने हैं कुछ बड़े बुलबुलों को देखिए सबसे बड़ा गोला फ्यूचर गेमिंग का है जिसने सबसे अभी 1368 करोड के बॉन्ड खरीदे इसके बाद मेगा इंजिनिरिंग का बबल है जिसने 966 करोड के बॉन्ड खरीदे गुलाबी रंग में हल्दिया एनरजी का बुलबुला है जिसने 377 करोड का बॉन्ड खरीदा उससे छोटा बुलबुला विदानता ग्रूप का है जिसने 376 करोड का बॉन्ड खरीदा वेस्टन यूपी पावर ट्रांसमिशन ने 220 करोड भारती एर टेल ने 198 करोड और केवेंटर फूड पार्क ने 195 करोड का चंदा दिया बॉन्ड खरीदा इसके अलावा इस तस्वीर में कई छोटे छोटे बुलबुले आपको नजर आ रहे हैं इनकी कहानी अभी सामने नहीं आई है बड़े बड़े बुलबुलों को देख कर आपको लगेगा कि इनकी संख्या बहुत कम है यानी 16,00,00 में बॉन्ड खरीदने वाली कंप्णियों की संख्या 1300 और इस में से भी जो बड़ी राशी देने वाली कंप्णियां हैं उनकी संख्या मुश्किल से 20 या 50 भी नहीं ये बुलबुले बता रहे हैं कि सत्ता के गलियारे में मुठी भर लोगों का राज रहता है इसे ही सत्ता और धन का केंद्री करण कहते हैं किसी संदर में ओलिगार्की कहते हैं तो किसी संदर में कौकश, प्लूटोक्रेसी, कलेप् क्रेसी का भी इस्तेमाल होता है कुल मिलाकर धनिक और भरष्ट लोगों का तंत्र है ये सबसे अधिक बॉंड खरीदने वाली वो कमपनियां हैं जिनका सरकार के बिना काम नहीं चल सकता खनीज धातू टेलिकॉम ड्रक्स फार्मा सेक्टर के लिए काम करने वाली कमपनियां ज सबसे जादा चंदा बीजेपी को मिला है और उसी का बड़ा हिस्सा दिख रहा है उसके बाद त्रिनमुल कॉंग्रेस है और भारतिय राष्ट्रिया कॉंग्रेस राजनितिक दलों में भी कुछी को पैसे मिले हैं मतलब यह हुआ कुछ कमपनियां जादा चंदा देकर अप आरे लिए ये ग्राफिक्स बनाए हैं हम आभारी हैं इसी खेल को समझना है चंद कंपनियों का राज रहेगा एक ही पार्टी का राज रहेगा फाइदा किसका होगा सबसे अधिक बांड खरीदने वाली कंपनी फ्यूचर गेमिंग है यह कंपनी तब तब जादा चंदा द भाई अपना है तो बहुत उस्ताद कलाई दबा कर मुठी खुलवा देता है यह टेकनिक या टेक्टिस अपने पाले के लोगों के साथ भी आजमाई गई है और अपने पाले में लाने के लिए भी आजमाई गई है आप कहेंगे पर एलेक्टर बॉंड से तो आपको भी फैदा हुआ बीजेपी को 6,000 क्रोर रुप्या मिला और आपको 1,400 क्रोर रुप्या मिला यह बात सही है हम इनको इंकार नहीं कर सकते हम पीछे भाग नहीं सकते पर एक बात में आपको याद दिला दूँ ED, CBI, Income Tax हमारे हाथ में नहीं है हम किसी को धमकी नहीं दे सकते डरा नहीं सकते और दूसरी बात हम बड़े बड़े 10 साल से हम सत्ता में नहीं है बड़े बड़े Highway Project बड़े बड़े Power Project बड़े बंदरगाहों के Project बड़े बड़े एरपोर्ट, हवाई अड़ों के Project हम नहीं दे रहे हैं मोदी की सरकार दे रहे है तो हम इस थिती में नहीं है कि हम Contract दे सके या कोई Public Sector Company को बेच सके या ED और CBI का इस्तिमाल करके धमकी देकर उनसे हफता वसूली कर सके यही है BJP और Congress के बीच में अंतर उनको 6000 करोर रुपया मिला है यह एक ही रास्ता है कुछ नाम इस लिस्ट में नहीं है वो अलग अलग तरीके से उन्होंने BJP को चंदा दिया होगा वो ही जानते होंगे पर यह कहूँगा मैं कि चुनाव शुरू करने के पहले ही BJP ने एक सर्जिकल स्ट्राइक किया है कॉंग्रेस के खिलाफ 2019 में आपको याद होगा सर्जिकल स्ट्राइक 2024 का सर्जिकल स्ट्राइक क्या है खाता बंदी BJP हमारे खातों को उन्होंने ठंडे बकसे में दाल दिया हम हमारे बैंक अकाउंट ओपरेट नहीं कर सकते और हमें आर्थिक रूप से अपंग बनाने की शैयत रर्चाई गई है कई कंपनियों के बारे में पता चल रहा है कि पहले छापा पड़ा फिर बॉंड खरीदे गए फिर कुछ ऐसी भी कंपनिया हैं जिन्होंने बॉंड खरीदा तो सरकार का ठेका मिल गया इलेक्टोरल बॉंड के पैटर्ण को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी क्यों धर्म पर इतना जोर देते हैं क्यों वे इस मसले पर नहीं बोल रहे हैं ताकि आप उनसे इन सब मसलों पर सवाल ना कर सकें आपके मन में जब भी सवाल पैदा हो वो आपको किसी मंदिर में दर्शन करते हुए या ध्यान करते हुए दिखाई दे जाएं ताकि आपका मन बदल जाए और लगे कि कितने सच्चे मन से भक्ती कर रहे हैं कहां समय होगा इनके पास 15 फरवरी को सुप्रीम कोड का फैसला आया 15 मार्च हो गया इलेक्टोरल बॉंड आपके सामने है एक बार भी प्रधान मंत्री ने इस विशय पर नहीं बोला इसलिए या सवाल उड़ सकता है कि क्या वे इस से बचने के लिए धर्म का सहारा लेते हैं ताकि इस तरह के मुद्दों पर जनता को जबाब देने की नौबत न आए अपने आपको लगातार मंदिरों के फ्रेम में रखते हैं ताकि आपको याद ही न रहे कि वे प्रधान मंत्री हैं और उनसे सरकार के काम का हिसाब किताब लेकर आपको सवाल पूछने हैं थोड़ा धीरज रखिए अब सुप्रीम कोट ने कह दिया है कि बॉन्ड के साथ यूनिक नंबर देना होगा तो इससे पता चल जाएगा कि किसका पैसा किसकी जेब में गया अब आपको मिलाते हैं चंदा देने वाले सबसे बड़े केरेक्टर सेंटी आगे मार्टिन से बताइए तो जिस बीजेपी को खुद प्रधान मंत्री 2000 चंदा देते हैं 2000 रुपए का चंदा उस बीजेपी को ये कौन लोग हैं जो करोड रुपए का चंदा दे रहे हैं क्या वे बीजेपी को प्रधान मंत्री मोदी और ग्रिम मंत्री अमिशा से ज़ादा प्यार करते हैं अमिशा ने भी 2000 का चंदा दिया है वैसे अभी साबित नहीं हुआ है कि मार्टिन ने 1368 करोड के बॉण बीजेपी के लिए ही खरीदे मगर पैटन से बहुत कुछ पता चल जाता है यह मार्टिन है कोयमबर टूर का सेंटी आगे मार्टिन मियानमार से आकर भारत में लोटरी का धंदा चालू करता है गरीब लोगों को रातो रात अमीर बनाने का सपना बेशता है पैसा कमाता है 2019 से 2024 के बीच इस कमपनी पर आएकर और एडी और सी बी आई के चापे पड़ते हैं मनी लॉंडरिंग का मामला चलता है 2 अपरेल 2022 को मार्टिन की कमपनी फ्यूचर गेमिंग एन होटल्स प्राइवेट लिमिटेड की 409 करोड की चल संपती जब्द कर ले जाती है और 5 दिनों के बाद यही कमपनी 100 करोड का बॉंड खरीचती है इसके खिलाब मनी लॉंडरिंग का मामला है जिसके आरोप में नजाने कितने राजनेताओं को जेल में डाल दिया गया कितनों को अपनी पार्टी तोडने के लिए मजबूर कर दिया गया और कितनों को डराकर उनसे अपनी ही पार्टी की सरकार गिरवा दी गई लेकिन यह मार्टीन 2019 से 2024 के बीच 1368 करोड का बॉंड खरीटा है लॉट्री के कारुबार से जोड़ी कमपनी ने 1000 करोड से अधिक का इलेक्टोरल बॉंड खरीदा बॉंड खरीदने में यह कमपनी देश में नमबर वन है इसके पास चंदा देने के लिए 1000 करोड का फंड कहां से आया यह अपने आप में जाच का विशय होना चाहिए मगर सवाल बीजेपी से होना चाहिए कि क्या बीजेपी ने मार्टीन की कमपनी से चंदा लिया है अभी तक जितनी जानकारी आई है उससे चंदे का राजनितिक दल से संबंद सीधे सीधे स्थापित नहीं किया जा सकता क्योंकि स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने यूनिक कोड नमबर नहीं दिया है मगर मीडिया में उपलब्द कई जानकारियां और खबरें राजनितिक दलों से संबंद के बारे में इशारा कर रही है निर्मला सितारमन वितमंत्री हैं यहाँ वे लोटरी कारुबार से जुड़ी कमपनियों के प्रतिनिदियों से मिल रही है 2 अपरेल 2023 को वितमंत्री के कारियाला ने खुद ही यह तस्वीर ट्वीट की है वितमंत्री से मिलने वालों में जौज मार्टिन भी हैं उन्होंने वितमंत्री के ट्वीट को री ट्वीट करते हुए खुद ही यह कहा है वितमंत्री को धन्यवाद दिया है कहते हैं कि लोटरी का बाजार भारत में खुलना चाहिए इससे पांच करोड रोजगार पैदा होंगे भारत सरकार को सवा करोड से अधिक की GST मिलेगी यह खबर 2015 की है और इंडियन एक्स्प्रेस की सेंटियागो मार्टिन का बड़ा बेटा चार्ल्स जौस मार्टिन बीजे जताई थी 2014 में जिस दौरान सेंटियागो मार्टिन आठ मैने के लिए जेल में था उसके खलाब सी बी आई की चारशिट दर्ज की जा रही थी उसी समय उसकी पतनी प्रधान मंत्री मोदी के साथ कोयमबतूर में मंच साज़ा कर रही थी बताईए आखिर प्रधान मंत्री भष्टाचार में लिप्त पाए गए व्यक्ति की पतनी के साथ मंच पर क्यों थे या उनकी पतनी प्रधान मंत्री के साथ मंच पर क्यों थी रिपोर्ट में लिखा है कि इसने सिक्किम सरकार को साड़े चार हजार करोड का चूना लगाया है इस रिपोर्ट में भाटपा प राजनिती का एक प्रसंग विस्तार से लिखा है कि मार्टिन ने CPM के मुखपत्र देशा भिमानी को दो करोड का दान दे दिया इसे लेकर पार्टी में भारी विरोध हुआ मुखपत्र के जनरल मैनेजर को हटा दिया गया और विजेन गुट को ये पैसा लोटा ना पड़ा मार्टिन ने डीम के नेता करुन अंधी की लिखी एक फिल्म को भी प्रोड्यूस किया है मार्टिन के राजनितिक रिष्टे रहे हैं उसका कारुबार कई राज्यों में पहला है केरल के पुर्व बित्मंत्री थॉमस आईजेक ने ट्वीट किया है कि मार्टिन की फ्यूचर गेमिंग और लोटरी ने बीजे पी को 1368 करोड रुपे दिये हैं इस कमपनी ने सिक्किम में मेरे खिलाब मानहानी के दो मकदमे दायर किये हैं क्या इन चंदों का संबन्द लोटरी पर जी एसटी रेट घटाने से रहा होगा मार्टिन की कहानी विचित्र है मार्टिन का बेटा चार्ल्स मार्टिन 2015 से बीजे पी में है लेकिन अक्टूबर 2023 तक ED का रेट पढ़ रहा है मई 2023 में भी 457 करोड की संपती जब्त हुई और यह जनवरी महिने में बांड खरिती है कमपनी क्या यह माना जाये कि जब भी इससे चंदा लेना होता है ED रेट बढ़ा देती है और कमपनी बांड के रेट बढ़ा देती है अक्टूबर 2023 से जनवरी 2024 के बीच यह कमपनी 133 करोड रुपए के बांड खरिती है अब आप इस चार्ट को देखिए इसमें आपको पता चलेगा कि एक साल में किस महिने में कितने का बांड खरिदा गया अक्टूबर 2020 में 1500 करोड का बांड मार्टिन की कमपनी फ्यूचर गेमिंग खरिती है 2021 में यही कमपनी तीन बार 109 करोड तीस करोड और 195 करोड के बांड खरिती है एक साल में करीब 334 करोड का बांड खरिती है इतना पैसा इसके पास कहां से है इसी का है या किसी और का पैसा घूम फिर कर आ रहा है 2022 की जनवरी में 210 करोड का बांड ये कमपनी खरिती है तीन महीने बाद ये अपरेल 2022 में फिर से 100 करोड रुपए का बांड खरिती है फिर उसी साल जुलाई में 75 करोड और अक्टूबर में 105 करोड दिसंबर में जाकर 10 करोड के बांड खरिती है इस तरह 2022 में 500 करोड के बॉंड खरिती है फ्यूचर गेमिंग्स 2022 में यूपी का चुना हुआ था उसके साथ उत्राखंड पंजाब हिमाचल और गुजरात में भी चुना हुए थे यह तो आपको जानना ही पड़ेगा कि इतना पैसा इस कमपनी के पास चंदा देने के लिए कहां से आ रहा है यह कमपनी किस पार्टी को पैसा दे रही है क्या आपको अब भी लगता है कि घोटाला नहीं होगा उगाही का सिस्टम चल रहा है एक कमपनी पर चापे पर चापे पड़ रहे हैं और वही कमपनी करोडों के बॉन्ड खरीद रही है मतलब क्या अंकिलों के चक्कर में आपने अपना दमाग बिलकुल ही बंद कर दिया ह रॉइटर्स में कृष्ने कौशिक की रिपोर्ट छपी है इसमें प्रूडेंट एलेक्टोरल ट्रस्ट के बारे में बताया गया है जिसने 2013 से करीब 272 मिलियन डॉलर की राशी का जुटान किया है और इसका 75 प्रतिशत भाजपा को दिया है यानी करीब 1600 करोड रुपे कॉं 2013 में कॉंग्रेस सरकार नहीं ऐसे एलेक्टोरल ट्रस्ट के स्थापना की ताकि राजनितिक दलों को चंदा देने में टैक्स की छूट मिल सके इलेक्टोरल ट्रस्ट के मामले में भी पारदर्शिता के सवाल उठे हैं इस रिपोर्ट में बताया गया है कि ट्रस्ट को कमपन के दो चेक दिये उसी दिन ट्रस्ट ने ठीक इतनी ही राशी के चेक भाजपा के नाम इशू कर दिये तो मार्टिन ने इस ट्रस्ट को 100 करोड का चंदा दिया जिस ट्रस्ट के ज retract के जरिये दिया उस ट्रस्ट 975% राशी केवल बी जेपी को दी और यह राशी 1600 करोड की है इससे तो अंदाजा मिल जाता है कि मार्टीन का 100 करोड या तो पूरा का पूरा बीजेपी को गया या फिर 75 करोड बीजेपी को गया। इलेक्टोरल बॉंड की तरह इलेक्टोरल ट्रस्ट एक और घपला है जिसे समझने की जरूरत है। लेकिन हमारा सवाल 1368 करोड के इलेक्टोरल बॉंड पर है जिसे मार्टीन की कमपनी ने खरीदा। तब खरीदा जब IT, CBI, ED के रेड चल रहे थे। क्या सारा ही पैसा बीजेपी को गया। State Bank of India जैसे ही यूनिक कोड नमबर देगा या स्थापित हो जाएगा। तब इस्तिती और भी साफ हो जाएगी। आप सवाल कर सकते हैं कि क्या बीजेपी को किसी भी रूप में पता था कि मार्टिन की जिस कमपनी पर ED का रेड चल रहा है उसने पार्टी को चंदा दिया है। कमपनी भी तो नड़ा जी के कान में बता सकती है। हमने आपके लिए 1368 करोड का बाउन खरीद लिया है। कई तरह के संयोग इस तरह से मिल रहे हैं कि बीजेपी को एकदम अंजान और अलग जानना संभव नहीं। दिसंबर 2021 में मीडिया में कई जगा खबरे छपी हैं। कॉंग्रेस ने आरोप लगाया था कि सेंटियागो मार्टिन ने बीजेपी को 100 करोड का चंदा दिया। तमिलनाडू कॉंग्रिस कमीटी के अध्यक्ष के एस सलागिरी ने ट्वीट कर कहा कि विधान सभा चुनाओं से पहले मार्टिन ने भाजपा को 100 करोड का चंदा दिया इसकी सीबी आई जांचो उन्होंने ट्वीट कर जानकारी दी कि अपरेल 2019 में आईकर विभाग ने मार्टिन की कमपनी और ठिकानों पर लगातार चार दिनों तक छापे मारी की 6 करोड की नगदी और 24 करोड का हीरा और सोना जब्त हुआ 2011 में सीबी आई ने मार्टिन के खिलाब 30 केस दर्ज किये थे मार्टिन पर सिक्किम सरकार को 45,000 करोड का धोखा देने का मामला है और 2011 में जमीन धांदली के मामले में जेल में रह चुका है अलागिरी ने सवाल किया कि ऐसे व्यक्ती द्वारा सो करोड दिये जाने के बदले में मोदी सरकार ने इससे क्या वादे किये हैं बेहतर है बी जे पी तुरन खुद सफाई दे दे बताए कि मार्टिन की कमपनी से किसी भी रूप में पैसा लिया था या नही इडी और आईटी के मामले में प्रभावित करने की शमता केवल केंदर सरकार को ही है दो सवाल उठते हैं क्या ये च्छापे चंदे की जबरन उगाही के लिए डाले जाते रहे या फिर च्छापे के बाद जान बचाने के लिए चंदा देने का रास्ता निकाल लिया गया क्या बीजेपी अब गर्वे के साथ अपने पोस्टर में बता सकती है कि हम मोदी हैं मार्टिन ने हमें चंदा नहीं दिया मोधी और मार्टिन के बीच कोई रिष्टा नहीं है मार्टिन गरीब लोगों को रातो रात अमीर बनाने का सपना बेचता है मोधी अच्छे दिन लाने का सपना बेचते हैं E.D. के मामले में प्रभावित करने की शम्ता केवल केंदर सरकार को है और सरकार में किसे है या आप जानते हैं एक पार्टी को क्या उस कमपनी से पैसा लेना चाहिए जिस पर उसी की सरकार में E.D. की जान चल रही हो बहतर है मोधी मार्टीन का राज बता दें या मार्टीन मोधी जी का एक तरीका और है विपक्षी पार्टियां खुद से बता दें कि उन्हें किस-किस ने चंदा दिया ऐसा करने से साफ हो जाएगा कि BJP को किस ने और कितना चंदा दिया वैसे अब जैसे ही यूनीक नंबर आएगा ये साफ हो ही जाएगा BJP दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है उसे इस मामले में बोलना चाहिए कि मनी लॉंडरिंग के केस में फसी कंपणी से उसने चंदा नहीं लिया है अगर ले लिया है तो हम राम को लाए हैं हम पैसा लोटाएंगे मार्टीन का पैसा है मार्टीन को लोटाएंगे अब आते हैं हेट्रो फार्मा पर हैदराबाद की कमपनी है साड़े साथ हजार करोड की कमपनी बताई जाती है एकनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट है अक्टूबर 2021 की आयकर विभाग हेट्रो फार्मा पर छापे मारता है 500 करोड रुपए के अगोशित आयका पता चलता है 142 करोड का कैश बरामद होता है इस कमपनी ने छापा पढ़ने के बाद इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे या वो कमपनी है जो रेमडेसिवियर भी बनाती थी इस कमपनी ने अपरेल 2022 में 40 करोड जुलाई 2023 और अक्टूबर 2023 में 10-10 करोड का बॉन्ड खरीदा यानि कुल 60 करोड का चंदा दिया कई कमपनीया हैं जिन पर छापे पढ़े हैं तब उन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे क्या ये सवाल गलत है कि इन छापों का इस्तेमाल वसूली के लिए हो रहा था आप ही सोचिए जिस पर छापा पड़ेगा क्या वो नाचते गाते डांस करते हुए सरकार की पार्टी को करोड रुपए का चंदा देगा ED और IT के इस्तेमाल से राजनिती में विधायकों और सांसदों की उगाही की गई मतलब दूसरे दल से तोड़कर नेता लाए गए बिजनिस की दुनिया में IT और ED के इस्तेमाल से धन की उगाही की गई गोदी मीडिया का एक चैनल है उसकी में कमपनी भी है इस लिस्ट में 966 करोड का बॉण खरीदने वाली ये वो कमपनी है जिसे बॉण खरीदने के बाद 14,000 करोड का ठेका मिलता है मामला बहुत व्यापक है इसलिए दूसरे वीडियो का इंतजार कीजिए और एक बार सोचिए कि धर्म और रास्टर के नाम पर आप बेवकूफ बना दिये गए मुझे आपसे सहनुभूती है अगर आप रोना चाहते हैं तो मेरा कंधा आपके लिए हाजिर है नमस्कार मैं रविश कुमार